वेलकम स्टू ने लास्टे वी डिसकस अब ती मैट्रिक्स, इंट्रो दिया था कि मैट्रिक्स यही होती है, कितने तरह की होती है, ठीक है, एक कोश्चन भी कराया था, कि अगर आपके पास माल लो 6 या 8 एलिमेंट्स है तो आप कितनी मैट्रिक्स बना सकते हो, और मैंने कहा तो मैंने एक चीज आपको बताई थी, कि कैसे कोश्चन अब्जेक्टिव में ही आएंगे, बन माक के ही आएंगे आपके एक्जाम में, तो मैंने आपको इक चीज बताई थी, कि number of matrices is always equal to number of factors, अगर तो छोटा element है, तो जैसे आप छोटी classes में factors बनाते थे, तो आप बना सकत हो, हमें पता है कि इसके क्या-क्या factors बनेंगे तो हम बना सकते हैं आपके बास, जैसे 28 का एक factor 1 आएगा, एक 2 आएगा, और एक 4 आएगा, एक 7 आएगा, और 14 आएगा, और 28 आप आएगा, so हम कितनी matrices बना सकते हैं इसमें, अबकी 1, 2, 3, 4, 5, 6 matrices, तो हमने बड़ा इसली निकाल लिया, for example, अगर यह IIT में आता है, तो हो सकता है, बड़ा नमबर दी आजाए, तो अगर बड़ा नमबर आजाए, तो हमें factors कैसे बनाने आए, तो मैंने काल था, कलिप्स का एक shortcut भी बताएंगे, तो shortcut क्या है, कि कोई भी आपके बस composite नमबर ह है, तो उसकी prime factorization करो, जैसे P1 की पार K1 आगया, P2 की पार K2 आगया, up to so on, हमने prime factorization कर ली, तो number of factors, एक rule होता है, हमेशा किसके equal होते हैं, K1 plus 1, K2 plus 1, up to so on, Kn plus 1 करके हम सबको multiply कर देंगे, तो इतने ही उसके factors बनेंगे, ये बहुत important point है, as a competition point of view से, number of factors भी पूछा जा सकता आपको, competition में आपको, तो आपको ये चीज याद रखनी है, आपके दिमाग में commit to memory रखनी है, कि in competition point of view से भी ये चीज बहुत important है, जैसे, ये question करते हैं, 28, 28 की prime factorization करी, तो क्या आगया, 2 की पार 2, into 7 days to power 1, So, number of factors कितने आएंगे, rule के मुताबिक आपके पास, 2 plus 1 into 1 plus 1, 2 plus 1 is 3, 3 to the 6, हमने पहले भी यही बात करी, कि आप कितनी matrices बना सकते हो, 6, तो जितने factors हैं, हम उतनी matrices construct कर सकते हैं, So, ये चीज को आपको याद रखना है, कि आपने बनानी, कैसे हैं, अगर कोई बड़ा number आगया, तो आपको मैंने easiest way बता दिया, कि P1 की बार K1, उसकी prime factorization करी, जो power आ दिया, जैसे, इसकी power 2 थी, और इसकी power 1, तो power plus 1, और इसमें power सब जितनी भी आ रही हैं, सब को multiply करते हैंगे, तो उतने factors आएंगे, और जितने factors आएंगे, उतनी ही matrices आएंगे, अब सारे question इसके बड़े easily कर सकते हो, even permutation में भी question ही आता है, competition में, कितने factors आप बना सकते हो, तो आप इस EPA से factors बना लोगे, is that clear, now, ऐसा भी एक one mark का question आ सकता है, if we have elements, 1 and minus 1, and we want to construct, 3 by 3 matrix, then how many matrices you can construct, how many matrices we can construct, तो, आपके बस elements हो है, हमने matrices कौन सी बनानी है, 3 by 3, 3 by 3 का मतलब, मैं 1, 2, 3, 3 rows होंगे, और 3 columns होंगे, मतलब, हम कितने elements place कर सकते हैं, 9 elements, और मुझे elements कौन से use करने हैं, या तो 1 use करने हैं, या minus 1 use करने हैं, तो, पहले elements के बाद भी 2 option है, दूसरे के बास भी 2 option है, तीसरे के बास भी 2 up to so on, 2 कितनी times आएगा, 9 times, so, we can construct 2 raise to power 9 means, 5, 1, 2 matrices, यह भी question बहुत important है, board point of view से भी, competition point of view से भी, जाता board, क्योंकि board point में बाद माद में अक्सर आते हैं, आपको बास यह से नीचे option दी होंगी, 5, 1, 2, 2, 5, 4, कितनी बना सकते हो, इसकी जगा 3 element भी हो सकते हैं, अगर 3 होगा तो 3 raise to power 9 होगा, ऐसा भी question आ सकते हैं, कि we have, by using 1, 0, minus 1, how many, 2 by 2 matrices, we can construct, अब element string है, हमने किसनी matrix बनानी है, 2 by 2, आपको ऐसे नीचे option दी हो सकती है, आपके पास, 3 raise to power 4, 2 raise to power 4, 2, 1, 2, D, 9, तो आपके पास matrix है, 2 by 2, तो 4, पहले के पास कितनी options हैं, 3, दूसरे के पास भी कितनी हैं, 3, 3, 3, तो कितनी matrices बना सकते हो, 3 raise to power 4, 81 answer भी हो सकते हैं, is that clear, तो ये question भी objective में, 1 mark में आ सकता है, तो कि इसमें सिर 1 mark का equation आना ही, आना है, तो एक ओर करें, 1 mark में आ सकते हैं, पिंडर, दी फॉर्मुला, Aij is equal to 2i plus 3j, क्या order की matrix मनानी है, 2 by 3, 2 by 3 का मतलब, 2 rows, 3 column, हमें क्या चाहिए, A11, A12, A13, A21, A22, A23, So, A11 का मेंज, IB1, JB1, तो इसमें substitute करेंगे, 2 into 1, 3 into 1, तो क्या आ जाएगा? 5, A12 मेंज, I1, J2, 2 plus 6 क्या आ गया? 8, A13 मेंज, 2, 3 into 3, 9, 9 plus 2, 11, फिर A21, इसका मतलब, I2, J1, तो इसमें substitute, जो गिवन है, उसमें substitute करेंगे, 3 into 1, 4 plus 3, 7, A22, 2 into 2, plus 3 into 2, 2, 2s are 4, 4 plus 6, 10, A23 means, 2 into 2, 3 into 3, तो 4 plus 9, 13, तो आपके पास बिटा, मैटिक क्या construct हुई? 5, 8, 11, 7, 10, 13, आपको कोई भी formula दिया हो सकता है, कोई भी order दिया हो सकता है, तो इस तरह के भी questions, 2 marks में आ सकते हैं, कि कोई भी matrix किसी भी तरह की construct करो, 1 माद में भी कुछ भी दिया हो सकता है, इसमें complex दिया हो सकता है, ऐसे भी का हो सकता है, Aij, E की पार, IJ into sin IJ, X, तो अगर ये का होता, तो मतलब A11 इसमें क्या आता, IB1, JB1, तो E sin X, A12 क्या आता वेटा इसमें, I1, J2, तो E की square sin 2X, ठीक है, I13 क्या आता, E की cube sin 3X, I, A21 क्या आता, E की 2 sin 2X, similarly others भी आ जाते हैं, और आप उसको ऐसे ही, matrix की form में, लिख सकते हैं, तो इस तरह केईगी questions आ सकते हैं, जादा important नहीं है, पर आ सकते हैं, deny नहीं कर सकते हैं, कि नहीं आ सकते हैं, exams नेंग आ सकते हैं, सो, next बात करें, equivalent matrices, the two matrices, A and B, said to be equivalent, if order of A is equal to, क्या आ जाएं, order of B, अगर A और B का order, same आ जाएं, तो वो क्या होगी, elements चाहे same ना हो, order same हो, जैसे for example, A कोई matrix है, इसका order है, 2 by 3, B कोई और matrix ले ले लेते हैं, order कोई same, order same है, पर elements बिल्कुल भी same नहीं है, So, A is equivalent to B, यह sign है, equivalent का, So, equivalent matrix क्या होगी, अगर उनके order क्या होगी, same होगी, elements की हम बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं, क्या order same हो, next, equal matrices, equal matrices क्या होगी है, the two matrices, A is equal to B, और में बाज़र दो ही होगी, तभी हम compare करेंगे, comparable matrix भी कह सकते हैं, पहली बात, A is equivalent to B, मतला, order of A, किसके equal आए, order of B के, पहली बात, दूसरी बात, corresponding element, of A, is equal to, corresponding, element of B, corresponding element of A, किसके equal आएगा, corresponding element of B, के equal होगा, तो equal, मतला, order तो same ही है, elements B, same, पिल्कुल होने चाहिए, अगर A कोई matrix है, मानलो, 2, 3, minus 1, 4, और B कोई matrix है, इसका भी order 2 by 2, order B 2 by 2, A11, B11, के equal है, A12, B12, के equal है, A21, B21, के equal है, A22, B22, के equal है, corresponding position के, elements भी same है, और order भी same है, so, A is equal to B, equal तब ही होगा, जब उनके, order भी same होगा, और, elements भी, same, होने चाहिए, इसके साथ, एक दो related questions करते हैं, आ सकते हैं, आपके बस, exam में, A minus B, 3, A plus B, 4, is equal to, 5, 3, 7, 4, point, A and B, तो, student द्यान से देखो, के उसने given लिया होगा है, कि ये matrix इसके equal है, अगर ये matrix इसके equal है, तो, पहला element पहले के equal होना चाहिए, दूसरा दूसरे के, ये इसके, और ये इसके, तो मतलब, A minus B, किसके equal आएगा, 5 के equal, और A plus B, किसके equal आजाएगा, 7 के equal, अब आपके बस ये 2 equations आगी, जैसे आप छोटी classes में करते थे, इसको simultaneously solve, कर लेते हैं, तो हमने add करा, 2A आगया, 12, A की value के आगई, आपके पास, 6, अब A की value 6, इसमें put करें, तो B की value के आजाएगी, 7 minus 6, यानिके, 1, तो हमने, A और B की value, डून्ट ली, फिर देखें, equivalent matrices क्या होती है, अगर सिरफ order same हो, और equal matrices क्या होगी, order भी same हो, और elements भी same हो, तो matrices क्या होगी, आपके पास, equal हो जाएगी, एक दोर questions करते हैं, X, 2Y plus X, Z plus X, 4 plus T, is equal to 3, 7, 8, 9, find, X, Y, Z, T, अगर दो matrices equal हैं, तो X किसके corresponding, corresponding के equal हैं, तो X किसके equal आया, 3 के equal, 2Y plus X किसके equal आया, 7 की equal, तो यहां X की value put करें, तो यहां से Y निकल आएगा, Y की क्या value आगई, 2, तो, Z plus X किसके equal आया, 8 के equal, तो Z की value के आगई, 8 minus 3, 5, similarly, 4 plus T, किसके equal आगया, 9 के, 9 minus 4 के value आगया, आपके पास, 5, इंटेक्ट लिए, समझाई, कि अगर 2 matrices equal हैं, तो corresponding element, corresponding के equal, होना, चाहिए, आपके पास, 3 ही equal होंगी, वरना, equal नहीं हो सकते, एक और और question करके रिखते हैं, A plus 4, 3 B, 8 minus 6, is equal to, 2 A plus 2, B square plus 2, 8, B square, minus 5, B, if this net picture equal, point A and B, so according to our condition, A plus 4, is equal to, 2 A plus 2, यहां से calculate करें, A को इदर ले जाएं, 2 is equal to, क्या आजाएगा, 2 A minus A, और A की value क्या आजाई, 2, similarly, 3 B is equal to, B square plus 2, so B square minus 3 B plus 2, equal to 0, यहें क्वादरिक आगई, इसके factors बना लेते हैं, जैसे छोटी classes में बनाते थे, वाइस अप्लेटिंग, middle term, B minus 1, तो B की क्या value आई, 1, 2 और 1, 8, 8, 8 के equal है, पर B इसमें भी है, तो अब इसको भी लेना पड़ेगा, अगर B की 2 value यहां से आ रही हैं, 2 यहां से आ रही हैं, तो हम सारी दी लेंगे, हम वही value consider करेंगे, जो दोनों में common आएंगी, तो के equal तब ही हो सकता है, वरना हो नहीं सकता, तो B square minus 5B, B square minus 5B plus 6 is equal to 0, बनाओ इसके factors, तो क्या बनेंगे, B minus 2, B minus 3, तो इसमें भी B की 2 value आई, 2 और 3, पर इसमें 2 और 1 आ रही है, और इसमें 2 और 3 आ रही है, common value बीच में से कौन सी आ रही है, ये वाली, 2, 2 इसमें भी है, तो 2 इसमें भी है, तो फिर B की value क्या रहेगी, 2, B is equal to 2, और A b 2 by chance, the matrices are equal, 1 के लिए equal नहीं हो सकता, 3 के लिए equal, क्योंकि अगर इसमें 1 रहेंगे, तो इसकी value 3 आई, तो इसकी value भी 3 आई, लेकिन इसमें minus 6 है, और इसमें minus 6 नहीं आएगा, तो equal किसके लिए होगा, जो जोनों में common होगा, और मान लो, कि अगर B की value यहां 2 और 2 common नहीं आता, यहां भी कुछ और आती, यहां भी कुछ और आती, तो common नहीं आता, तो यह compulsory था, कि यह matrix is equal, कभी नहीं हो सकती, these having no solution, इनका कोई भी solution नहीं होता, कि अगर वो equal होती, तो equality के लिए, यह बहुत ज़रूरिक है, कि उनमें आपस में relation है, वो कोई ना कोई value common आएगा, अगर common नहीं ही आएगी, तो matrices equal नहीं हो सकती, आपके पर, is that clear, तो आप इस तरह से, अपने अपनी books में से, question कर सकते हैं, हम next topic में discuss करेंगे, addition and subtraction of the matrices, फर्दर आप video देखने के लिए, मेरे इस channel को subscribe कर लें, ताकि जब भी मैं कोई chapter कराऊं, तो आपको notification साथ ही, आपके आपके जिए, झाल झाल झाल